देश में कोविड के हालात को लेकर सरकार सतर्क, प्रधानमंत्री मोदी ने समीक्षा के लिए की उच्च स्तरीय बैठक। कहा कि कोविड अभी खत्म नहीं हुआ, कोविड मामलों पर कड़ी निगरानी की सलाह, खासतौर पर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर रखी जाए कड़ी नजर। हर स्तर पर कोविड के बुनियादी ढांचे और उपकरणों को तैयार रखने पर दिया बल। कोविड के मसले पर स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने संसद के दोनों सदनों में दिया बयान। कहा, मंत्रालय के वैश्विक कोविड स्थिति पर नजर उठाए जा रहे जरूरी कदम, नेजल वैक्सीन को एक्सपर्ट ने दी है अनुमति, कोरोना से निपटने में मिलेगी मदद। यूपी, महाराष्ट्र, उत्तराखंड समेत तमाम राज्यों ने भी की कोविड पर समीक्षा बैठक। चीन और जापान समेत कई देशों में कोविड से बिगड़े हालात। चीन में शहरों के बाद गांवों में भी फैला कोविड। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जताई चिंता। अस्पताल में भर्ती मरीजों की संख्या और आईसीयू की जरूरतों पर मांगी विस्तृत जानकारी। जापान में कोविड के दैनिक मामलों की संख्या दो लाख के पार। संसद के दोनों सदनों में चीन के मुद्दे पर चर्चा की मांग को लेकर विपक्ष का जोरदार हंगामा। कार्रवाई बार बार बाधित। राज्यसभा से विपक्ष ने दिन भर के लिए सदन से किया वॉकआउट। पीयूष गोयल ने कहा, कांग्रेस को राजीव गांधी फाउंडेशन के जरिए चीनी दूतावास से मिले एक करोड़ पैंतीस लाख, इसलिए कांग्रेस कर रही है हंगामा। पीयूष गोयल के बयान पर विपक्ष का हंगामा। गोयल ने कहा, वापस लेता हूं बयान। तमिलनाडु, हिमाचल और कर्नाटक की अनुसूचित जनजाति की सूची में संशोधन से जुड़े तीन विधेयकों को राज्यसभा ने दी मंजूरी। लोकसभा में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने देश में कारोबारी सुगमता को बढ़ावा देने से संबंधित जन विश्वास संशोधन विधेयक 2022 किया पेश। विधेयक को दोनों सदनों की संयुक्त समिति को भेजा गया। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी के पति रॉबर्ट वाड्रा को राजस्थान हाईकोर्ट से लगा झटका। जमीन खरीद से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस को खत्म करने की याचिका खारिज। गिरफ्तारी पर लगाई है फिलहाल पंद्रह दिनों की रोक। भारत चीन के बीच कोर कमांडर स्तर की सत्रहवें दौर की वार्ता में पश्चिमी क्षेत्र में एलएसी के प्रासंगिक मुद्दों के समाधान पर हुई चर्चा। दोनों पक्ष पश्चिमी क्षेत्र में जमीन पर सुरक्षा और स्थिरता बनाए रखने पर सहमत। सैन्य और राजनयिक चैनलों के माध्यम से बातचीत का सिलसिला जारी रखने पर भी रजामंदी।
मीरपुर टेस्ट में भारतीय गेंदबाजों का शानदार प्रदर्शन, बांग्लादेश को पहली पारी में 227 रनों पर समेटा। उमेश यादव और आर अश्विन ने झटके चार चार विकेट, वहीं 12 साल बाद टेस्ट टीम में लौटने वाले उनादकट को दो विकेट। नमस्कार, आप देख रहे हैं DD News, आपके साथ मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में कोविड 19 की स्थिति, स्वास्थ्य के बुनियादी ढांचे और दवाइयों की आपूर्ति, देश में टीकाकरण अभियान की स्थिति और नए कोविड 19 वेरिएंट से जुड़ी चिंताओं और सार्वजनिक स्थिति का आकलन करने के लिए एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की। बैठक की जानकारी शेयर करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट किया कि मैंने कोविड 19 के लिए सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रतिक्रिया की समीक्षा के लिए एक बैठक की अध्यक्षता की। मैंने परीक्षण, जीनोम सीक्वेंसिंग में तेजी लाने और कोविड बुनियादी ढांचे की परिचालन तत्परता सुनिश्चित करने पर जोर दिया। साथ ही कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन करने की आवश्यकता पर बल दिया।
दुनिया के कुछ हिस्सों में कोविड के बढ़ते मामलों को देखते हुए केंद्र सरकार सतर्क हो गई है। मंगलवार को राज्यों के परामर्श और बुधवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया की बैठक के बाद गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड के हालात पर अहम बैठक की। प्रधानमंत्री ने स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों और इससे जुड़े तमाम विभागों के अधिकारियों के साथ बैठक में दुनिया भर में फैल रहे संक्रमण के हालात को लेकर चर्चा हुई। प्रधानमंत्री ने देश में कोविड 19 की स्थिति, स्वास्थ्य के बुनियादी ढांचे और स्वास्थ्य के बुनियादी ढांचे की तैयारी और देश में टीकाकरण अभियान की स्थिति की तैयारी का जायजा लिया। बैठक में स्वास्थ्य सचिव और नीति आयोग के सदस्य ने देश और दुनिया में कोविड 19 की स्थिति के संबंध में एक व्यापक प्रस्तुति दी। प्रधानमंत्री को बताया गया कि भारत में कोविड के मामलों में लगातार गिरावट देखी जा रही है और औसत दैनिक मामले गिरकर एक सौ तिरपन हो गए हैं। हालांकि पिछले छह सप्ताह में वैश्विक स्तर पर 5.9 लाख दैनिक औसत मामले दर्ज किए गए हैं। प्रधानमंत्री ने कोविड मामलों पर कड़ी निगरानी की सलाह दी और फिर कहा कि कोविड अभी खत्म नहीं हुआ है। पीएम ने अधिकारियों को निगरानी उपायों को मजबूत करने का निर्देश दिया और खास तौर पर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर निगरानी बढ़ाने को कहा है। प्रधानमंत्री ने यह सुनिश्चित करने पर बल दिया कि हर स्तर पर कोविड के बुनियादी ढांचे उपकरणों को तैयार रखा जाए। उन्होंने राज्यों को सलाह दी कि oxygen cylinder, PSA plant, ventilator और अस्पताल के बुनियादी ढांचे का ऑडिट किया जाए ताकि उनकी परिचालन तत्परता सुनिश्चित रहे। प्रधानमंत्री ने अधिकारियों को परीक्षण और जीनोम सीक्वेंसिंग को तेज करने का निर्देश दिया। राज्यों को दैनिक आधार पर जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए नमूने लैब में भेजने को कहा गया है। इससे कोविड के नए वेरिएंट का समय पर पता लगने में मदद मिलेगी। प्रधानमंत्री ने सभी से आग्रह किया कि वे हर समय कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें, खासतौर पर आने वाले त्योहारों के मौसम को देखते हुए भीड़-भाड़ वाले सार्वजनिक स्थानों पर मास्क जरूर पहनें। प्रधानमंत्री ने यह भी आग्रह किया कि सभी लोग खासतौर पर कमजोर और बुजुर्ग एहतियाती खुराक लें। प्रधानमंत्री को बताया गया कि दवाओं, टीकों और अस्पतालों के बिस्तरों के संबंध में पर्याप्त उपलब्धता है।
उन्होंने आवश्यक दवाओं की उपलब्धता और कीमतों की नियमित निगरानी करने की सलाह दी। Bureau report, DD news.
और नागर विमानन मंत्रालय सुनिश्चित करेगा कि विदेशों से आगमन पर देश के सभी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर दो प्रतिशत यात्रियों की औचक कोविड जांच की जाए। देश में कोरोना के नए स्वरूप के पहुंचने का जोखिम कम करने के लिए यह निर्णय लिया गया है। शनिवार सुबह 10 बजे से ये व्यवस्था लागू हो जाएगी। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने नागर विमानन सचिव राजीव बंसल को लिखे पत्र में कहा कि प्रत्येक उड़ान में ऐसे यात्रियों की पहचान संबंधित एयरलाइंस द्वारा की जाएगी और वे अलग-अलग देशों से होने चाहिए। ऐसे यात्रियों को अपने नमूने जमा कराने के बाद ही हवाई अड्डे से जाने की अनुमति दी जाएगी। वायरस से ग्रस्त पाए जाने पर इसकी रिपोर्ट एकीकृत रोग निगरानी कार्यक्रम और संबंधित राज्यों को आगे की कार्रवाई के लिए भेजी जाएगी। ऐसे नमूनों के जीनोमिक परीक्षण के लिए इन्हें भारतीय सार्स कोविड प्रयोगशाला नेटवर्क I N S A C O G में भी भेजी जाएगी। स्वास्थ्य सचिव ने कहा है कि नागर विमानन मंत्रालय कोविड संबंधी जांच समन्वित करेगा और इसका वहन स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा किया जाएगा। उन्होंने स्वास्थ्य मंत्रालय से सभी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर रियायती और समान दरों पर कोविड जांच कराने का अनुरोध किया। पिछले कई दिनों से चीन में लाखों लोगों को अपना शिकार बना चुके कोविड 19 के नए वेरिएंट ने भारत में भी दस्तक दे दी है। अब सवाल उठता है कि क्या कोविड 19 का नया वेरिएंट भारत में कोरोना की नई लहर ला सकता है? ये सवाल गंभीर है, लेकिन सच है ये कि देश ने इसे पहले भी मात दी है और अब भी भारत पहले से कहीं बेहतर तरीके से तैयार है। ये बात आज संसद में भी काफी मुखर रूप से निकलकर सामने आई।
देश में कोविड के हालात को लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कोविड के ताजा हालात पर संसद के दोनों सदनों में बयान दिया। उन्होंने कहा कि पिछले कुछ दिनों से दुनिया में कोविड के मामले बढ़ रहे हैं, लेकिन भारत में मामले कम हो रहे हैं। सरकार चीन में बढ़ते कोविड के मामलों और इससे होने वाली मौतों पर नजर रखे हुए है। मनसुख मांडविया ने सदन को बताया कि हम वैश्विक कोविड स्थिति पर नजर रख रहे हैं और उसी के अनुसार कदम उठा रहे हैं। राज्यों को सलाह दी गई है कि वो कोविड 19 के नए वेरिएंट की समय पर पहचान करने के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग बढ़ाएं। सभी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर कोरोना दिशा निर्देशों के पालन और विदेश से आने वाले यात्रियों की कोरोना जांच हो रही है।
कोविड 19 के बदलते वेरिएंट से सार्वजनिक स्वास्थ्य के सामने जो चुनौतियां पैदा हो रही है, उस पर सरकार लगातार कदम उठा रही है। राज्यों को भी स्थानीय स्तर पर सामुदायिक निगरानी बढ़ाने के लिए और कोविड को नियंत्रित करने के लिए सलाह दी जा रही है। लोगों को प्रिकॉशन डोज की अहमियत के प्रति जागरूकता लाने के लिए भी कदम उठाना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर विदेश से आने वाले हवाई यात्रियों के 2 percent Covid RTPCR random sampling भी आज शुरू कर दी गई है।
स्वास्थ्य मंत्री ने जानकारी दी कि एक्सपर्ट ने नेजल वैक्सीन को भी अनुमति दे दी है, जिससे देश में आने वाले समय में कोरोना से निपटने में सहायता मिलेगी।
देश में सभी अस्पताल में पर्याप्त मात्रा में मेडिसिन का भी हमने रिव्यू कर लिया है। एक्सपर्ट कमेटी ने उसको अनुमोदित कर दिया है नेशनल वैक्सीन को, वो भी आ जाएगा तो उसमें कोई इंजेक्शन इंजेक्शन लेना नहीं है, नोज में ड्रॉप डाल देना है, आप सिक्योर हो गए। ये भी भारत ने, भारतीय साइंटिस्ट लोगों ने विकसित कर दिया है।
उधर कोविड 19 के मामलों को लेकर संसद में भी सतर्कता दिखी। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने पिछले अनुभवों को देखते हुए सावधानी बरतने की अपील की तो राज्यसभा में सभापति ने सभी सदस्यों से कोविड के नियमों का पालन करने का आह्वान किया।
I urge all of you, wear mask inside the house as well. We have made masks available to all of you. Once again, I request you that we need to join hands and lead the nation by example.
मेरा आप सभी मान्य सदस्यों आग्रह है, हम सभी उन सुरक्षा उपायों का पालन करें, मास्क का प्रयोग करें तथा इस संबंध में जन जागरूकता फैलाने में अपना योगदान दें। मेरा विश्वास है, जैसे हमारे देश ने पहले भी सामूहिक प्रयासों से कोविड 19 पर विजय प्राप्त की थी, हम आगे भी उसी प्रकार से इस महामारी को रोकने में सफलता प्राप्त करेंगे।
सरकार ने भी सांसदों को कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने की सलाह दी है। हालाँकि विपक्ष ने सरकार की सलाह नहीं मानी, जिस पर सरकार ने कहा कि ये उनकी मानसिकता को दर्शाता है।
जब सब मिलके वेल में आ रहे थे तब भी एक भी व्यक्ति मास्क पहना नहीं था। और जो स्पीकर और चेयरमैन दो मिनट पहले अपील की थी वो भी उन्होंने ठुकराया। मीन्स द मेंटालिटी, टेंडेंसी क्या है? टेंडेंसी स्पीकर और चेयरमैन का जो आदेश है, चेयर का आदेश है, उसका उल्लंघन करने का उन्होंने निर्णय लिया है। ऐसे उनका व्यवहार था और उनका वक्तव्य था।
राज्यों के स्तर पर भी कोविड के किसी भी खतरे से निपटने की तैयारी तेज हो गई है। तमाम राज्यों ने बैठक कर हालात की समीक्षा की। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोविड प्रबंधन के लिए गठित उच्च स्तरीय टीम नाइन के साथ गुरुवार को प्रदेश की स्थिति की समीक्षा की और जरूरी दिशा निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि भीड़भाड़ वाले सार्वजनिक स्थानों पर फेस मास्क के लिए आमजन को जागरूक करें। मुख्यमंत्री का निर्देश है कि नए वेरिएंट पर नजर रखें, हर पॉजिटिव केस की जीनोम सीक्वेंसिंग कराएँ। दिल्ली में कोविड के हालात की समीक्षा के लिए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने समीक्षा बैठक की। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने राज्य में कोविड की स्थिति और तैयारियों की समीक्षा बैठक की अध्यक्षता की। देहरादून में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कोविड 19 की रोकथाम को लेकर स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने भी कोरोना की स्थिति को लेकर राज्य के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ चंडीगढ़ सचिवालय में बैठक की।
हमारा पूरा फोकस है कि सावधानी बरती जाएगी, जागरूकता बढ़ाई जाएगी और साथ में जो वैक्सीनेशन है, वैसे तो हमारे यहाँ पहले ही हो चुका है, अब बूस्टर डोज सभी से हमारा अनुरोध है कि बूस्टर डोज लगाएँ।
इस बीच जानकारों का कहना है कि भारत में चीन जैसे हालात के आसार नहीं हैं, क्योंकि पिचानवे फीसद से ज्यादा आबादी को वैक्सीन लग चुकी है। कुल मिलाकर सरकारें सतर्क हैं और ये भी साफ है कि घबराने की जरूरत नहीं, लेकिन हम सभी को कोविड प्रोटोकॉल का पालन करना बेहद जरूरी है। साथ ही जिन लोगों ने प्रिकॉशन डोज नहीं ली है उन्हें भी अपनी डोज जरूर लेनी चाहिए। नितेंद्र सिंह और पार्लियामेंट टीम के साथ news night desk, DD news.
राष्ट्रीय जाँच एजेंसी ने कन्हैया लाल तेली की नृशंस हत्या के मामले में जयपुर की विशेष एनआईए अदालत में 11 आरोपियों के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल कर दिया है। ध्यान रहे कि इस साल जून में दो हमलावरों ने राजस्थान के उदयपुर में कन्हैया लाल तेली की बेरहमी से हत्या कर दी थी। हत्यारों ने इस जघन्य कांड का वीडियो भी बनाया था। एनआईए की चार्जशीट में कहा गया है कि ये हत्याकांड एक सोची समझी साजिश थी, जिसका उद्देश्य देश के लोगों में भय का माहौल पैदा करना था। चार्जशीट के अनुसार जाँच में पता चला है कि आरोपी व्यक्तियों ने आतंकी गिरोह मॉड्यूल के रूप में काम कर बदला लेने की साजिश रची थी। आरोपी कट्टरपंथी थे और भारत के भीतर और बाहर प्रसारित किए जा रहे आपत्तिजनक ऑडियो वीडियो संदेशों से प्रेरणा लेते थे। इन अभियुक्तों ने घातक चाकुओं, हथियारों की व्यवस्था की और कन्हैया लाल की उसके फेसबुक पोस्ट की प्रतिक्रिया में हत्या कर दी और दिन दहाड़े उसकी दुकान में एक सहकर्मी पर हमला किया। उन्होंने हत्या का वीडियो बनाया, जारी किया और उसे वायरल कर दिया। उन्होंने भारत के लोगों के बीच आतंक फैलाने के इरादे से एक और धमकी भरा वीडियो भी शूट किया। गरीबों तक बेहतर स्वास्थ्य सेवाएँ उपलब्ध कराने की दिशा में केंद्र सरकार ने एक और कदम उठाया है। लोगों को किफायती उपचार की सहूलियत देने के लिए 119 जरूरी दवाओं की अधिकतम कीमत तय कर दी है। सरकार की इस पहल के बाद बाजार में कैंसर, मधुमेह, बुखार, हेपेटाइटिस समेत कई अन्य बीमारियों की दवाएँ 40 फीसदी तक सस्ती हो जाएँगी। कैंसर की दवा में सबसे ज्यादा 40 फीसदी की कमी की गई है। सरकार आवश्यक दवाओं की राष्ट्रीय सूची में शामिल कुछ अन्य दवाओं की कीमतों में कमी लाने की नीति पर काम कर रही है और इनकी कीमतों में भी जल्द ही कमी की घोषणा हो सकती है। नेशनल फार्मास्यूटिकल्स प्राइसिंग अथॉरिटी की बैठक में इस सूची में शामिल 119 तरह के संयोजन वाली दवाओं की अधिकतम कीमत प्रति टैबलेट, कैप्सूल तय की गई है। एनपीपीए ने प्रमुख रूप से जिन दवाओं की कीमतें घटाई हैं उसमें बुखार की दवा पैरासीटामोल, खून में यूरिक एसिड कम करने वाली दवा, मलेरिया, विभिन्न बीमारियों में उपयोग में लाई जाने वाली एंटीबायोटिक्स शामिल हैं। इसके अलावा मेनिनाइजिटिस, लीवर, शुगर, मेनोपॉज, खून पतला करने वाली और कैंसर के ट्यूमर की रफ्तार घटाने वाली दवाओं की अधिकतम कीमत निर्धारित की गई है। बाजार में गंभीर बीमारियों के लिए सस्ती दवाइयों की उपलब्धता गरीबों के लिए केंद्र सरकार की तरफ एक बड़ा तोहफा है। वहीं साथ ही देश में हर व्यक्ति और हर घर तक स्वास्थ्य सुविधाओं की पहुँच सुनिश्चित करने की दिशा में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है।
रक्षा खरीद परिषद ने जरूरत के आधार पर सशस्त्र सेनाओं और भारतीय तटरक्षक बल के लिए चौरासी हजार तीन सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए के 24 रक्षा खरीद प्रस्तावों को मंजूरी दी है। इनमें से बयासी हजार करोड़ रुपए से अधिक के 21 प्रस्तावों में स्वदेशी स्रोतों से खरीद को मंजूरी दी गई है। इन प्रस्तावों में छह थल सेना के लिए, छह वायुसेना के लिए, दस नौसेना के लिए और दो भारतीय तटरक्षक बल के लिए है। ये निर्णय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में रक्षा खरीद परिषद की बैठक में लिए गए। इससे न केवल सशस्त्र सेनाओं का आधुनिकीकरण होगा, बल्कि रक्षा उद्योग को आत्मनिर्भर का लक्ष्य हासिल करने के लिए प्रोत्साहन मिलेगा। थल सेना को युद्ध में काम आने वाले वाहन, हल्के टैंक और तोप प्रणाली उपलब्ध होगी, जिससे उसकी तैयारियों को बल मिलेगा। इन प्रस्तावों में सैनिकों के लिए बैलिस्टिक हेलमेट की खरीद में भी शामिल है और वायुसेना को मिसाइल प्रणाली की नई रेंज और अत्याधुनिक निगरानी प्रणाली मिलेगी, जो उसकी मारक क्षमता बढ़ाएगी। भारतीय तटरक्षक बल को अगली पीढ़ी की गश्ती पोत मिलेंगे, जो उसकी निगरानी क्षमता बढ़ाएगी। संसद के शीतकालीन सत्र के समाप्त होने के एक दिन पहले भी विपक्ष का हंगामा जारी रहा। दोनों सदनों में चीन के मुद्दे को लेकर वहाँ पर चर्चा की मांग को लेकर विपक्ष ने हंगामा किया, जिस पर सरकार ने विपक्ष पर संसद की मर्यादा के अनुरूप व्यवहार न करने का आरोप लगाया। दोनों सदनों के सभापति ने संसद सदस्यों सहित देश भर के लोगों से अपील की है कि वे कोविड नियमों का पालन करें।
संसद के शीतकालीन सत्र में गुरुवार को दोनों सदनों में चीन के मुद्दे पर चर्चा की मांग को लेकर विपक्ष ने हंगामा किया, जिसके चलते दोनों सदन बाधित हुए। राज्यसभा से विपक्ष ने दिन भर के लिए सदन से वॉकआउट किया तो वहीं लोकसभा में पहले सदन 12 बजे तक और फिर बाद में कई बार स्थगित करना पड़ा। राज्यसभा में विपक्ष द्वारा चीन के मुद्दे पर हंगामा करने पर नेता सदन पीयूष गोयल ने कहा कि पहले भी तमाम घटनाएँ हुई हैं, लेकिन कांग्रेस की सरकारों ने कभी जवाब नहीं दिया। हमारे रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री ने विस्तार से इस मुद्दे पर सदन में जवाब दिया है। पीयूष गोयल ने कहा कि राजीव गांधी फाउंडेशन के जरिए एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए चीनी दूतावास से कांग्रेस को मिला है। पीयूष गोयल ने सदन में कांग्रेस पर आरोप लगाया कि वे राजीव गांधी फाउंडेशन के जरिए एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए चीनी दूतावास से मिलने के कारण सदन में हंगामा कर रहे हैं। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने विपक्ष पर आरोप लगाया कि विपक्ष के नेता सदन में मर्यादा के अनुरूप व्यवहार नहीं कर रहे हैं। वहीं नेता विपक्ष सदन में चीन के मुद्दे पर चर्चा की मांग को लेकर अड़े रहे।
चेयरमैन साहब ने कहा कि leader of the house and leader of the opposition मेरे चेंबर में आइए, हम बातचीत करेंगे इसके बारे में। तब एकदम अहंकार से इनको टुकरा दिया गया। It was just rejected. तो ये, ये एक रूम में चर्चा करने का विषय नहीं है, मैं नहीं आऊंगा ऐसे उन्होंने कहा खड़गे जी ने, leader of the opposition.
खड़गे जी। I request you, since beginning we are insisting for discussion. We want to discuss. We want, sir, sir, one minute. Uh, we want to discuss that issue.
Rajya Sabha में बिहार के मुद्दे पर सदन के नेता के कथित बयान को लेकर विरोध कर रहे सांसदों को जवाब देते हुए नेता सदन पीयूष गोयल ने कहा कि उनका मकसद किसी को दुख पहुंचाना नहीं था, लेकिन फिर भी मैं अपना बयान वापस लेता हूं।
There is absolutely no intention of insulting either Bihar or the people of Bihar. And if at all that has hurt anybody, I will immediately withdraw that statement. It was not made with any malice towards anybody at all.
Rajya Sabha में अनुसूचित जनजाति संविधान संशोधन के तीन विधेयक, जिसमें तमिलनाडु, हिमाचल और कर्नाटक राज्य की अनुसूचित जनजाति की सूची में संशोधन किया जाना है, पारित कर दिया गया।
131 करोड़ आबादी के देश में 5000 लोगों की आवाज भी यह सरकार सुन सकती है, यह इस बात का प्रतीक है। और इसलिए अध्यक्ष महो-, उपाध्यक्ष महोदय, हमें बेहद प्रसन्नता है कि काफी माननीय सदस्यों ने इस बात पर समर्थन करते हुए कि इन्हें सूचीबद्ध किया जाए।
लोकसभा में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने देश में कारोबारी सुगमता को बढ़ावा देने से संबंधित जन विश्वास संशोधन विधेयक 2022 पेश किया, जिसे बाद में दोनों सदनों की संयुक्त समिति को भेज दिया गया।
हम समझते हैं कि जनता का विश्वास और व्यापार उद्योग का विश्वास सबसे महत्वपूर्ण है। इससे कोर्टों के ऊपर भी बर्डन कम होगा, इसलिए इसका नाम भी जन विश्वास अमेंडमेंट ऑफ प्रोविजंस बिल 2022 दिया गया है।
शीतकालीन सत्र समाप्त होते होते वैश्विक स्तर पर कोविड 19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए सदन में चिंता व्यक्त की गई। दोनों सदनों के सभापति ने सदन के सदस्यों सहित देश भर के लोगों से अपील की कि वे कोविड नियमों का पालन करें। साथ ही केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने दोनों ही सदनों में देश में कोविड 19 को लेकर वर्तमान स्थिति और सरकार द्वारा किए जा रहे प्रयासों पर बयान दिया। राजेश राज, कुमार आलोक और विकास सारथी के साथ ऋषि कुमार, DD News, दिल्ली।
और सूचना और प्रसारण राज्य मंत्री एल मुरुगन ने कहा कि नारी कुरवा और कुर्वीकरण जो तमिलनाडु की अनुसूचित जाति हैं, उन्हें अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की लंबे समय से मांग थी। इस संबंध में लोकसभा और राज्यसभा में विधेयक पारित हो चुका है, जिसके लिए हम पीएम मोदी के इस बड़े कदम के लिए आभारी हैं।
சேர்ந்த நரிக்குறவன் குருவிக்காரன் இவர்கள் ரொம்ப காலமாக அவங்க தங்களை எஸ்டி பட்டியலில் சேர்க்க வேண்டும் என்பது அவர்களுடைய நீண்ட நாள் கோரிக்கையாக இருந்தது.
नारी कुरवा और कुर्वीकरण अनुसूचित जनजाति में शामिल होने की लंबे समय से मांग कर रही थी। उन्होंने अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देने की सोची। जैसा कि केंद्र सरकार से अनुरोध था कि उन्हें अनुसूचित जनजाति में शामिल किया जाए।
அவர் பல கால கோரிக்கை ஏன்னா
प्रधानमंत्री मोदी ने आज लोकसभा और राज्यसभा में पारित एक विधेयक में उनके अनुरोध को स्वीकार कर लिया है।
நரிக்குறவன் குருவிக்காரன் அவங்க தமிழ்நாட்டில் அவர்கள் கௌரவமாக வாழ வேண்டும், அவங்களுடைய குழந்தைகள் நல்லபடி.
हम पीएम मोदी के इस बड़े कदम के लिए आभारी हैं।
कांग्रेस महासचिव प्रियंका वाड्रा के पति रॉबर्ट वाड्रा और उनकी माँ मौरीन वाड्रा को बड़ा झटका लगा है। अदालत ने बीकानेर में सरकारी जमीन की खरीद फरोख्त में हुई धोखाधड़ी की प्रवर्तन निदेशालय द्वारा की जा रही जांच को रोकने की याचिका खारिज कर दी। वाड्रा ने इस याचिका में ईडी की कार्रवाई पर रोक लगाने की अर्जी दी थी। जस्टिस पुष्पेंद्र सिंह ने अपने फैसले में कहा कि रॉबर्ट वाड्रा और उनकी मां को इस मामले में ईडी की जांच में सहयोग करना होगा। हालाँकि अदालत ने दोनों को ऊपरी अदालत में अपील का समय देते हुए उनकी गिरफ्तारी पर दो हफ्ते की रोक भी लगा दी है।
रॉबर्ट वाड्रा और महेश नागर की ओर से जो पिटिशंस थी, जो ईसीआईआर को क्वेश करने की थी, जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने लॉन्च की हैं, प्रोसीडिंग को क्वेश करने की, वो खारिज कर दी गई। और पंद्रह दिन का प्रोटेक्शन उनको दिया है कि पंद्रह दिन तक इन, को, इनके खिलाफ कोई अरेस्ट वगैरह इस तरह की कोई कार्रवाई नहीं हो, उसके बाद अप्रोप्रिएट रेमेडी ये लें, लेकिन पिटिशंस खारिज हो गई। मामला ये बीकानेर में कोलायत से जुड़ी जमीन का है, जहां बहुत हेराफेरी गवर्नमेंट की जमीन में की गई और फर्जी व्यक्तियों के नाम से अलॉट करके रॉबर्ट वाड्रा ने अपने ही लोगों को जमीन को बिकवा दी और उन्हीं से खरीदा और फिर पैसा भी उन्हीं के पास वापस आ गया।
और वहीं यह मामला 2018 में बीकानेर के कोलायत में सरकारी जमीन की खरीद फरोख्त से जुड़ा हुआ है। पुलिस ने इस मामले में फर्जीवाड़े की एफआईआर दर्ज की थी। इसके बाद सीबीआई ने जांच अपने हाथ में ले ली। सरकारी जमीन के फर्जीवाड़े को देखते हुए प्रवर्तन निदेशालय ने कार्रवाई शुरू की थी। आरोप है कि जमीन खरीद के लिए रॉबर्ट वाड्रा और मां मौरीन वाड्रा ने एक चेक दिया था। ये चेक इस चेक द्वारा बिचौलिए महेश नागर ने अपने ड्राइवर के नाम जमीन खरीदकर पूरे घोटाले को अंजाम दिया था। इस मामले में स्काईलाइट हॉस्पिटैलिटी एलएलपी कंपनी का नाम आया था। कंपनी के साझेदारों के खिलाफ ईडी ने साक्ष्य एकत्रित किए हैं। ईडी ने रॉबर्ट और उनकी मां मौरीन की गिरफ्तारी के लिए भी याचिका लगाई थी, जिस पर कोर्ट ने रोक लगा दी थी। और वहीं अब Twitter पर वीडियो की तरह ट्वीट के व्यूज की संख्या भी दिखाई देगी। Twitter के मालिक एलोन मस्क ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी। उन्होंने लिखा कि Twitter अब व्यू काउंट शुरू करने जा रहा है, अतः आप ये देख सकेंगे कि एक ट्वीट को कितनी बार देखा गया है। वीडियो के संदर्भ में ये सुविधा पहले से मौजूद थी। ये सुविधा इस बात को प्रदर्शित करेगी कि Twitter कितना जीवंत मंच है। ध्यान रहे कि 90% से अधिक Twitter यूजर ट्वीट पढ़ते तो हैं, लेकिन वो रिप्लाई या लाइक नहीं करते, क्योंकि ये उन्हें सार्वजनिक क्रियाएं लगती हैं।
और क्रिसमस का पर्व जैसे जैसे करीब आ रहा है, उसकी तैयारियाँ भी बढ़ती जा रही हैं। कोलकाता का पार्क स्ट्रीट भी क्रिसमस की तैयारी और खरीदारी की वजह से लोगों से खचाखच भरा हुआ दिखाई दिया। क्रिसमस और नए साल से पहले पार्क स्ट्रीट में लोग जश्न मनाते दिखे। लोग त्योहार को लेकर जमकर खरीदारी में लगे हैं और घरों की विशेष सजावट की जा रही है। छब्बीसवें दिल्ली पुस्तक मेले में इग्नू का स्टॉल आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। यहाँ एक तरफ जहाँ पुस्तक प्रेमी जमकर सेल्फी ले रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर इग्नू की पाठ्य सामग्री भी आकर्षित कर रही है। और क्या खास है यहाँ, बता रहे हैं हमारे संवाददाता गिरीश निशाना।
छब्बीसवें दिल्ली पुस्तक मेले में इग्नू का स्टॉल भी आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। क्या खासियत है इस स्टॉल की, इस पर ज़्यादा बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मेजर डॉक्टर कर्ण कपूर जी। आ, सर, क्या खासियत है आपके यहाँ की stall?
Thank you so much ji. At the very outset मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये इग्नू का जो स्टॉल है uh, ये uh, हमें आईटीपीओ ने अलॉट किया है। इग्नू वर्ल्ड की largest open learning distance education university है, uh, जिसमें कि हमने यहाँ पर uh, ये मैसेज बोर्ड है जिसमें कि जो भी हमारे विजिटर्स हैं वो अपना प्रेजेंस को एंडोर्स कर रहे हैं। uh, ये इंडिया और इग्नू का फ्लैग स्टैंड है जिसमें कि इग्नू इंडिया की एजुकेशन को एम्पावर करता है और उसके जो वेरियस 21 स्कूल्स हैं उनको दर्शाता है हर एक फ्लैग। ये एक सेल्फी स्टैंड है जिसमें कि जो भी हमारे विजिटर्स हैं वो इग्नू के साथ अपना संबंध और we have more than thirty lakh students enrolled with us, so we have got a great alumni. तो उनका एक selfie with IGNOU podium that is there. Then we have uh, this uh, herbal fountain, uh, which is uh, very interesting. You will find it very interesting. इसमें 11 different प्रकार के uh, healthy and nutritious uh, जो uh, plants हैं वो हैं. Uh, they can all be, all be used in our day-to-day lives.
हम लोग जो कोर्स ऑफर करते हैं प्रोग्राम स्टूडेंट्स के लिए, उनकी प्रोग्राम्स की कुछ पुस्तकें यहाँ पे रखी हुई हैं डिस्प्ले के लिए। और चूँकि ये दिल्ली एनसीआर में हमारे चार रीजनल सेंटर्स हैं, चारों का रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे है। दिल्ली वन हुआ जो हमारा मोहन स्टेट मेट्रो स्टेशन के पास है, और दिल्ली टू हम लोग रीजनल सेंटर नोडल ऑफिस हुआ जो ये ऑर्गेनाइज करा रहा है प्रोग्राम, और दिल्ली थ्री है हमारा नारायणा में, और एक नोएडा आरसी भी है जिसके जो है रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे हैं। जो यहाँ हम लोग जो है बेसिकली आए हुए हैं, जो प्रोग्राम हम ऑफर कर रहे हैं, विजिटर्स जो हमारे आएंगे वो अगर बातचीत करना चाहेंगे तो उनको हम बता सकते हैं कि किस फील्ड में, जैसे अगर मेडिकल फील्ड में करना चाहते हैं, एग्रीकल्चर फील्ड में करना चाहते हैं, टूरिज़्म में करना चाहते हैं, तो बहुत सारे हमारे प्रोग्राम्स हैं। सर्टिफिकेट है, डिप्लोमा है, पीजी डिप्लोमा है, इवन बैचलर्स डिग्री है और मास्टर्स डिग्री के प्रोग्राम भी हम लोग ऑफर कर रहे हैं।
तो कहीं ना कहीं आप भी कुछ इग्नू से पढ़ाई करना चाहते हैं तो उसकी तमाम संपूर्ण जानकारी इस स्टॉल पर मौजूद है। कैमरामैन अजय कुमार के साथ गिरीश निशाना, DD News, दिल्ली।
और राजधानी दिल्ली में इन दिनों दिल्ली इंटरनेशनल आर्ट्स फेस्टिवल की धूम है। कोरोना महामारी के दो साल के बाद ये आर्ट्स फेस्टिवल फिर से लौटा है। भारतीय संस्कृति और विरासत की पहचान करवाता ये फेस्टिवल दिल्ली के कर्तव्य पथ पर करवाया जा रहा है। इस कला महोत्सव को सांस्कृतिक मंत्रालय, भारत सरकार और प्रसिद्ध फाउंडेशन के सहयोग से आयोजित किया जा रहा है। इस कला और सांस्कृतिक महोत्सव की theme where Bharat meets India है। आर्ट्स फेस्टिवल की डायरेक्टर और पद्मश्री से सम्मानित प्रतिभा प्रहलाद ने बताया कि आने वाले दिनों में ये कला महोत्सव देश की विविधता में एकता का परिचायक है। संकट से जूझ रहे यूक्रेन में सेंट निकोलस दिवस पर यूनिसेफ ने नई पहल और गतिविधियों को बढ़ावा दिया। इस संदर्भ में यूएन ने ट्वीट करते हुए लिखा कि यूक्रेन में सात मिलियन बच्चों के लिए 2022 की छुट्टियाँ उनके द्वारा देखी गई किसी भी अन्य छुट्टियों के विपरीत हैं। इसके लिए यूनिसेफ ने देश में बच्चों के लिए विशेष उपहार देने वाली ट्रेन की शुरुआत की है, जिससे वो छुट्टियों का भरपूर लुत्फ उठा सकें। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने आगामी एफआईएच ओडिशा हॉकी पुरुष विश्व कप 2023 की तैयारियों और गतिविधियों पर चर्चा करने के लिए आज भुवनेश्वर में सर्वदलीय बैठक बुलाई। इस बैठक में केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी मौजूद थे। बैठक में नवीन पटनायक ने कहा कि सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को ओडिशा हॉकी पुरुष विश्व कप 2023 के लिए व्यक्तिगत रूप से आमंत्रित किया जाएगा। बैठक के बाद केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने खेलों को बढ़ावा देने की वरीयता दी है।
Sports is a priority item in Prime Minister Modi's uh, governance. I am so happy Odisha is going to organize World Hockey Cup consecutively for second time after 18 in 2022, 23. India is going to organize World Cup Hockey in Odisha.
और इसी के साथ फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।